सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हां, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
गुरुदेव कान में मंत्र फूंक दें, नाम रूपी नाव पर आरूढ़ करके तुम्हें भव सागर से पार कर दें। इसलिए किसी संत सदगुरु की शरणागति ग्रहण करो। यहाँ पर बड़ा सुंदर प्रश्न है, ध्यान से सुनिए। देवहूति कहती है प्रभु बात तो सही है, लेकिन आज हमारी बुद्धि कैसे निर्णय करें कौन संत है और कौन असंत है। आजकल तो संत असंत में ही पता नहीं चलता, क्योंकि एक असंत व्यक्ति भी संत होने का ढोंग नाटक अच्छे से कर लेता है। तो बुद्धि कैसे स्वीकार करें कौन संत है कौन असंत है? भाई कोई पहचान तो होनी चाहिए। प्रभु आप हमें ये बताइए कि ठीक है संत हो, सदगुरु हो, हम उनकी शरण में भी जाएं, लेकिन संत की परिभाषा क्या है, संत का स्वरूप कैसा हो? तो भगवान कपिल ने बड़ा सुंदर कहा है, संत के लक्षण क्या है। कपिल भगवान कह रहे हैं कि तितिक्षवा कारुणिकः सुहृदय सर्वदेहिनां अजात शत्रु शांतः साधवा साधुभूषण। जो संत तितिक्षावान हो, करुणा जिनके हृदय में ओत प्रोत भरी हो, सभी देहधारियों में केवल केवल उसी हरि नारायण का जो दर्शन करें। तो बताओ सब में जो नारायण देखें उसके अंदर एक गुण तो अपने आप आ जाएगा, अजात शत्रु। उसका जगत में कौन शत्रु होगा? सब में नारायण का दर्शन करने वाला, सब में भगवान का दर्शन करने वाला वो है अजात शत्रु। इसलिए उसका कोई शत्रु भी नहीं होगा, ना उसका कोई मित्र है ना कोई शत्रु हो। जो तितिक्षावान है, करुणा जिनके हृदय में ओतप्रोत है, कि तितिक्षवा कारुणिकः सुहृदय सर्वदे, बड़ा जिसका हृदय है, अजात शत्रु जिसका कोई शत्रु ना हो, शांत जो परम शांत हो, साधुवा साधु भूषणा, साधन ही जिसका, साधना ही जिसका आभूषण हो। इसका सीधा अर्थ मैं बताऊं भैया, संत वो है जिनका सानिध्य प्राप्त करके चित्त की, चित्त और मन को शांति प्राप्त हो, बिना कुछ कहे संत का सानिध्य प्राप्त हो जाए, और जिन संत के पास जाकर मन और चित्त को शांति मिले, वस्तुतः वही संत है। अर्थात शांति जिनका स्वरूप है, ऐसे किसी महापुरुष की शरणागति जाओ।